लोग कहते हैं कि 2019 पहले तो लगता था कि डन डील है, अब कहते हैं कि ये ओपन गेम है। तो हमने सोचा कि इसको ओपन गेम बनाने के लिए जो सबसे ज़्यादा जिसको कहा जाए एपी सेंटर, वो शायद यूपी बन गया और यूपी के दो शख्स Akhilesh Yadav और मायावती जी। तो Akhilesh Yadav से हम बात कर रहे हैं हिंदी क्विंट, अंग्रेजी क्विंट और ब्लूमबर्ग क्विंट के दर्शकों की तरफ से वो सारे सवाल पूछेंगे जो देश के सारे राजनीतिक पंडित अभी अपनी माथापच्ची करने में उस पर लगे हुए हैं। अखिलेश जी, आपने हमारे लिए वक्त निकाला, आपका बहुत शुक्रिया। अब पहला सवाल तो यही है कि शायद लोगों की एक एक ग्रुप होता है, उसकी विशफुल थिंकिंग होती है कि एक मजबूत अपोजिशन होना चाहिए। तो फूलपुर गोरखपुर के बाद अभी हुआ नहीं है, लेकिन हम लोगों ने तो अलायंस करवा दिया है।
आ, मैं ये समझता हूँ ये Uttar Pradesh के दो उपचुनाव, एक गोरखपुर और फूलपुर, इन्होंने एक संदेश दिया है बीजेपी को। बीजेपी सावधान हो जाएं, जो जनता को वादे किए थे अगर आप पे समय है तो पूरा करिए, और नहीं अगर पूरा कर सकते हैं तो जनता जवाब देने के लिए तैयार है। और देखिए कैसा परिणाम आया, एक मुख्यमंत्री हार गए और दूसरे अपने आप को मुख्यमंत्री से कम नहीं समझते थे, उप मुख्यमंत्री वो हार गए। और क्या नहीं किया इन्होंने, जो सरकारी प्रशासन का इस्तेमाल होता है, एडमिनिस्ट्रेशन पूरी उनकी मदद कर रहा था। चुनाव में जो हथकंडे होते हैं लोगों को बहकाने के, लोगों को कुछ गिफ्ट देने के, या लोगों को ऐसा वादा कर दो जो पूरा नहीं हो सके, वो तमाम चीज़ें की उन्होंने। लेकिन उसके बावजूद भी जनता निकली और जनता ने मतदान किया और ये दोनों चुनाव हार गए। और भाषा देखिए कैसी थी, कहने को तो भारतीय जनता पार्टी कहती है हम देश की सबसे बड़ी पार्टी हैं। कभी-कभी उनके लोग ये कहते हैं कि हमारी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अगर आकलन हो तो दुनिया की हम सबसे बड़ी पार्टी हैं। एक तरफ तो कह रहे हैं दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है, मर्यादा पुरुषोत्तम राम के फॉलोअर मानते हैं अपने आप को, और भाषा विपक्ष के लिए क्या है कि ये सांप हैं, ये छछूंदर हैं। कम से कम समाजवादी लोगों ने और इन दो चुनाव में हम लोगों ने कोई भाषा को बदला नहीं, भाषा की सीमा समझे और राजनीतिक जो व्यवहार होता है उसके अंदर एक शिष्टाचार के साथ काम किया। लेकिन हमें खुशी है इस बात की कि जनता ने हमारी मदद की और दोनों को सबक सिखाया।
तो आपने कहा जनता ने चेतावनी दी है और समय है वादा पूरा करें, तो कोर्स करेक्शन कर भी सकते हैं। तो आप लोगों को बहुत आशावान होने की ज़रूरत नहीं है। चुनाव के पहले कोई भी व्यक्ति हो, खास करके बीजेपी जैसी पार्टी और मोदी जी जैसा प्रधानमंत्री, they may respond to the situation and start performing well.
अब क्योंकि उनके पास समय नहीं है, ये जितने भी लोग हैं, राजनीतिक लोग तो बात समझते हैं, पांच बजट आपने पूरे कर दिए, पांच बजट में अगर आपने पैसा किसी योजना के लिए नहीं दिया है तो आप कुछ भी कोशिश कर लोगे पैसा नहीं दे सकते हैं। उदाहरण के लिए प्रधानमंत्री जी ने कहा कि हम एम्स बनाएंगे, गोरखपुर में एम्स पूरा करेंगे, लेकिन अगर बजट में पैसा नहीं है तो एम्स कैसे बनेगा? इसी तरह रायबरेली में एम्स के लिए जगह समाजवादी सरकार ने दी, वहाँ भी एम्स का पैसा काट दिया। तो अगर योजना के लिए पैसा नहीं है तो आप कैसे करोगे कोई चीज़ पूरी? और फिर एक नई चीज़ लाए हैं और नया सपना दिखा रहे हैं। खैर बीजेपी के लोगों की ये आदत बहुत अच्छी है कि वो इतना बड़ा सपना दिखाते हैं कि लोग उसी में बहक जाएं। और उन्होंने अब नया सपना दिखाया है कि हम डिफेंस कॉरिडोर बनाएंगे। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, जो डिफेंस कॉरिडोर पहले से बन, बनाया जा सकता था या पहले से है, मान लीजिए ग्वालियर कैंटोनमेंट है, आपका फतेहगढ़ कैंटोनमेंट है, बरेली कैंटोनमेंट है, रानीखेत कैंटोनमेंट है और बबीना कैंटोनमेंट है, आखिरकार आपने इस इन तमाम कैंटोनमेंट के लिए किया क्या है? और मैं कह सकता हूँ कि समाजवादी सरकार थी, यहाँ सड़क चौड़ी करने के लिए हम डिफेंस से परमिशन मांग रहे थे, आज तक नहीं दी। एक ब्रिज पूरा बन गया गोमती में, केवल लास्ट एक पिलर लगना है, उसकी परमिशन आज तक नहीं मिली। एक पुल मायावती जी ने शुरू किया था, हम पाँच साल परमिशन मांगते रहे, डिफेंस ने हमें परमिशन नहीं दी। जो ये लोग एक पुल का एक पिलर लगाने के लिए परमिशन नहीं दिलवा सकते हैं, ये हमारी जो सबसे महत्वपूर्ण सड़क डिफेंस के एरिया से कैंटोनमेंट से निकलती है, उस पर अगर नहीं परमिशन दिला सकते हैं तो डिफेंस कॉरिडोर कैसे बनेगा? ये कैसे सपने दिखा रहे हैं लोग?
अब आते हैं थोड़ा ब्रास टैक्स पे। अब थोड़ा सा डिटेल में स्पेसिफिक बात बताइए आप कि सपा और बसपा का अलायंस क्या हो गया है, क्या सीटों के बांटने के फॉर्मूले पर बात हो गई है? क्योंकि सिर्फ आप दोनों के मिलने से अरिथमेटिक से काम यूं नहीं बनेगा, क्योंकि बीजेपी कई कई इलाकों में 40-40, 50-50% का वोट शेयर लेकर के बैठी है। तो सिर्फ आप लोगों की यूनिटी का आइडिया अभी फ्लोट हुआ है कि आप दोनों मिलके लड़ेंगे, तो ये आइडिया से एग्जीक्यूशन का जरा किस्सा समझाइए।
देखिए, एग्जीक्यूशन तो हो चुका है और वो आपको दो एग्जाम्पल मिल चुके हैं, एक फूलपुर, एक गोरखपुर। मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री दोनों हार गए। उसके बाद उसके बाद एक प्रयास हम दोनों ने मिलकर के राज्यसभा चुनाव लड़ाया।
अस्सी सीट, अस्सी सीट।
हालांकि ये चुनाव गिनती का होता है और सरकार का दाव बहुत चलता है, दबा दबाव भी बनाती है सरकार। सरकार ने हर तरीके से Samajwadi Party और बहुजन समाज पार्टी का प्रत्याशी न जीत जाए उसके हर हथकंडा अपनाया। झारखंड में तो विधायक आकर के जेल से वोट डाल रहे हैं, लेकिन Uttar Pradesh में नहीं डाल सकते। इन्होंने वो दो वोट हमारे खराब कर दिए, क्योंकि बीजेपी राम भक्तों को बहुत पसंद करती है। बीजेपी ने उसे भी पसंद किया जिन्हें राम रम में राम दिखे थे, तो रम में राम वालों को भी ले लिया अपने संग।
तो दो वोट वो हमारे चले गए, एक बसपा का चला गया, तो चार वोट तो हमारे ये खराब हो गए। और फिर कुछ और लोगों ने भरोसा दिलाया था, वो वोट भी हमें नहीं मिला। तो ये तो हम गिनती की लड़ाई हार गए, लेकिन दोनों ने साथ काम किया। और उसका परिणाम क्या हुआ? अभी इस प्राथमिकता पे सबसे पहले एमएलसी हमने उन्हीं के प्रत्याशी को कहा कि आप लड़िए।
नहीं, बिल्कुल ठीक है, जेस्चर के तौर पर, इरादे के तौर पर और एक अपॉर्चुनिटी के तौर पर कोई कंफ्यूजन नहीं है, लेकिन आफ्टर ऑल हर आदमी अपना स्पेस बढ़ाना चाहता है। ऐसे में सीटों का बंटवारा कैसे होगा और क्या कांग्रेस इस अलायंस का पार्ट होगी?
स्वाभाविक है जो बात आप कह रहे हैं कि कोई पार्टी अपने आप को सिकुड़ना नहीं चाहेगी, लेकिन बीजेपी जैसी बड़ी पार्टी जो झूठ पे आधार है, अगर उसको नहीं हम रोकेंगे तो देश का नुकसान होगा। देश का नुकसान न हो, किसान का नुकसान न हो, इसके लिए Samajwadi Party, बहुजन समाज पार्टी साथ काम करेंगी और कांग्रेस के हमारी दोस्ती अच्छी है, कांग्रेस का भी साथ रहेगा।
आ, ये करने के लिए आ, इसमें आप अपनी भूमिका क्या देखते हैं? क्योंकि एक डायलॉग है सामने से, वो डायलॉग क्या है कि मोदी जी के सामने कौन? विपक्ष के पास न एक नैरेटिव है, न एक एजेंडा है, न एक नेता है।
आ, ये स्वाभाविक है, ये बात आएगी सामने, क्योंकि बीजेपी ने अपने प्रधानमंत्री को इतना बड़ा कर दिया है, इतना बड़ा कर दिया है कि अब कोई सामने आना ही नहीं चाहता है और आ भी नहीं सकता, ये बीजेपी मानती है। लेकिन इस देश का किसान गरीब जानता है कि इतना बड़ा होने के बाद भी उन्हें कुछ नहीं मिला। और हम तो कहते हैं समाजवादी लोग कि प्रधानमंत्री जी और बीजेपी या बीजेपी के तमाम सहयोगी साथी और जितने प्रदेश में बता दें, अगर आगरा लखनऊ से बेहतर कोई सड़क बनाई हो तो बता दें, यहाँ दो साल में मेट्रो बना दी, तो ये कम से कम समाजवादी लोगों ने उदाहरण दिए। ये काम और जो गरीब किसान हैं यही जवाब देंगे। ये किसी एक व्यक्ति का चुनाव नहीं है, ये देश का चुनाव है। और मैं समझता हूँ समाजवादी, बहुजन समाज पार्टी और कांग्रेस का भी सहयोग रहेगा तो बहुत अच्छा Uttar Pradesh में होगा। वही देश के पैमाने पर चुनाव के बाद भी नेतृत्व तय होते रहे हैं और होगा।
बिल्कुल, इसमें आपका जो रोल है, जाहिर है कि आप चूंकि प्रधानमंत्री पद के दावेदार नहीं हैं और एक बहुत ही प्रैग्मेटिक पॉलिटिक्स आप सामने रख रहे हैं, ऐसा कुछ लोगों को लगता है, तो वैसे में आप अपना रोल क्या देख रहे हैं? कांग्रेस से बात करना, पवार साहब से बात करना, ममता बनर्जी से बात करना, नायडू साहब से बात करना, क्या चल रहा है?
आ, मैं ये कह सकता हूँ, हालांकि मैं दिल्ली में लोकसभा में रहा हूँ, जितने भी लीडर्स आपने आ, मेरे को मुझे नाम बताए हैं, कहीं ना कहीं सदन में या सदन के बाहर उनसे परिचय, मुलाकात, बातचीत हमेशा रही है। लेकिन ये रोल मेरा नहीं है कि मैं बातचीत करूं, लेकिन मैं ये कह सकता हूं, लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि अगर ममता जी कोई कोशिश करती हैं तो हम उनके साथ हैं।
You are better placed.
अगर दक्षिण भारत के, चाहे वो मुख्यमंत्री तेलंगाना के हों, चंद्रबाबू नायडू जी हों, अगर वो कुछ प्रयास करते हैं, समाजवादी साथ है। शरद पवार जी भी कोशिश कर रहे हैं, कांग्रेस ने भी कई बार कोशिश की है। मैं समझता हूँ ये रीजनल पार्टीज़ और ख़ासकर जो पार्टियाँ प्रदेशों में अच्छी भूमिका में, अच्छे संगठन में, उनकी जिम्मेदारी बनती है कि बीजेपी को हम रोकें। और वहीं Uttar Pradesh में Samajwadi Party की भूमिका है महत्वपूर्ण, क्योंकि संगठन के मामले में और यहाँ जो काम किया है उसके मामले में हमारी जिम्मेदारी बनती है कि बीजेपी को हम रोकें। शायद ये रीजनल फोर्सेज ही हैं, ये रीजनल ताकत ही है जो आने वाले समय में बीजेपी को रोकेगी।
जी, इसमें एक कंट्राडिक्शन कहिए या ओवरलैप कहिए, जहां कांग्रेस और भाजपा आमने सामने है, इशू नहीं है, संभवतः यूपी में सपा बसपा एक हो जाएगी, कोई इशू नहीं है। लेकिन बंगाल या महाराष्ट्र, जहां कांग्रेस एनसीपी है, जहां सीपीएम कांग्रेस टीएमसी है, ऐसे राज्यों में क्या होगा? फॉर एग्जाम्पल तेलंगाना और आंध्र प्रदेश भी इसी लिस्ट में शामिल करिए, जहां ओवरलैप है, जहां कांग्रेस या कोई एक पार्टी अपना पूरा स्पेस खाली करने को क्यों मान जाएगी?
हालांकि ये बात की बात शुरू होगी, लेकिन जहाँ तक मैं Uttar Pradesh में समझता हूँ, समाजवादी बहुजन समाज पार्टी ये शायद मुख्य दल है और कांग्रेस का बहुत संगठन नहीं है जगह पर। लीडर्स तो हैं, लीडर का हम मना नहीं करते हैं, लेकिन ज़मीन पर अगर संगठन नहीं है तो कम से कम कांग्रेस को दूसरे लोगों की मदद करनी चाहिए।
चलिए बंगाल से चलते हैं। बंगाल में कांग्रेस को क्लियर कट ममता बनर्जी की मदद करनी चाहिए।
शायद यही एक परिस्थिति ठीक होगी जहां पर जो पार्टी महत्वपूर्ण काम कर रही है या बीजेपी को रोक सकती है, कम से कम दूसरे दलों को वहां सहयोग करना चाहिए।
बीजेपी के सामने भी सबसे बड़ा सवाल और सबसे बड़ा चैलेंज शायद ये है कि जो बहुत अच्छे से होता हुआ अलायंस दिख रहा है सपा बसपा का, इसको रोकने के लिए वो क्या-क्या कर सकती है। तो मैं ज़रा ऐसे स्पेकुलेट करने की कोशिश कर रहा था, वो आपके सामने रखता हूँ कि वो एक तो लोग कहते हैं कि कोई भी सत्ता में होता है तो सीबीआई जैसी एक चीज़ होती है, उसका बड़ा इस्तेमाल करता है, और वो चुनाव का एक साल बचा है, तो क्या वो एक टेम्पटेशन नहीं होगा और क्या आने वाले दिनों में हम सीबीआई की रुकावट नहीं देखेंगे इस अलायंस के लिए? और दूसरा कोई बड़ा आइडिया ला सकते हैं, आप लोगों में से बहुत लोगों की राय रही है कि यूपी अनगवर्नेबल है और छोटे-छोटे राज्य बना देने चाहिए। एक बड़ा आइडिया ऐसा पॉजिटिव ले आए कि आपकी पुरानी कमेंट्री धरी रह जाए और नए आइडिया पर मोदी जी यहाँ फिर से स्वीप कर जाएं।
आ, ये दोनों बातें Uttar Pradesh में नहीं चलने वाली, इसलिए नहीं चलने वाली, Uttar Pradesh में कई बार कहा गया है और Uttar Pradesh महत्वपूर्ण इसीलिए है और प्रधानमंत्री जी खुद Uttar Pradesh में इसीलिए लड़ने आए हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा सीटों पर प्रभावित कर सकते थे। और Uttar Pradesh अगर ऐसा छोटा हो जाएगा तो कोई यहाँ चुनाव लड़ने नहीं आएगा, इसकी इंपॉर्टेंस कुछ नहीं बचेगी, देश को फिर प्रधानमंत्री Uttar Pradesh नहीं दे सकता है। इसलिए Uttar Pradesh की जनता जानती है कि छोटे राज्य वाला नहीं मामला चल सकता।
तो छोटे राज्य वाला आइडिया फैंटेसी है।
और दूसरी बात आई सीबीआई वाली, ये तो बड़ी अच्छी संस्था है, और बड़ी से अच्छी संस्था इसलिए है कि जो केंद्र में सरकार में रहता है वो इसको इस्तेमाल करता है। अभी तक तो यही हुआ है। तो कम से कम सीबीआई को भी, वो एक संस्था है तो कम से कम निष्पक्ष दिखाना पड़ेगा उनको भी अपना काम करके कि अभी तो हमारे Uttar Pradesh में ये चर्चा है कि यहाँ एक विधायक पकड़े गए हैं, सीबीआई में इसलिए भेज दिया गया है कि वहाँ पर कुछ मदद हो सकती है उनकी, क्योंकि यहाँ तो सब खुल जाता, केस में जेल जाना पड़ता। और फिर हम तो पहले से ही सीबीआई क्लब में हैं, कोई नए तो नहीं है। हम तो पहले ही बीजेपी बीजेपी ने नहीं, हमें तो कांग्रेस ने उस क्लब में भेजा था।
ए, एक चीज़ और की गई थी उसमें, लोग ऐसा बहुत क्रेडिट देते हैं इनको कि नोटबंदी किया इसलिए गया था कि अपोजिशन का, खास करके बहन मायावती का सारा पैसा अपने हाथ में ले लिया जाए। लेकिन अभी आप लोग जैसे चुनाव उनाव लड़ रहे हैं और टेक्नोलॉजी का जो सहारा है, पैसा कितनी बड़ी प्रॉब्लम है आप लोगों के लिए?
नहीं, मैं समझता हूँ चुनाव चिन्ह साइकिल हमारा, और मैं पिछली बार साइकिल चलाकर भी चुनाव जीता था। साइकिल को ना डीजल चाहिए ना पेट्रोल चाहिए, और बहुत ज़्यादा पैसा भी नहीं चाहिए, मेहनत चाहिए।
नहीं, मैं आपसे सुनना ये चाहता हूँ कि नोटबंदी से आपको कोई कष्ट नहीं हुआ, पॉलिटिकल पार्टियों को, अपोजिशन को।
नहीं, मुझे, मैं तो ये सोचता हूँ ये धार्मिक भारतीय जनता पार्टी के लोगों को यही नहीं पता है कौन सा काम कब करना है। अरे कम से कम जो फैसला लो उसके लिए किसी पंडित जी से तो पूछ लेते कि कौन सी तारीख ठीक है नोटबंदी के लिए। और मैं आपको बताता हूँ, और इस बात को आपको गौर करना चाहिए, जिस दिन नोटबंदी की उस दिन चौदह कोसी यात्रा चल रही थी। बेचारे गरीब चौदह कोसी यात्रा अयोध्या फैजाबाद में कर रहे थे, उनके पास कुछ नहीं था। उसके बाद समाजवादी सरकार थी, मैंने उस समय चीफ सेक्रेटरी को निर्देश दिए, मैंने कहा चीफ सेक्रेटरी साहब आप कुछ भी करिए, लोगों को तकलीफ नहीं होनी चाहिए, जो पाँच सौ हज़ार रुपये लेकर के जा रहे हैं इनका वहीं पर बदल दीजिए।
लेकिन जो आप लोगों के खिलाफ नैरेटिव बनाया गया वो ये है, एक तो जातिवाद और दूसरा भ्रष्टाचार और तीसरा वंशवाद। ये तीन सबसे स्ट्रांग प्लैंक हैं मोदी जी के, कैसे छोड़ सकते हैं?
मैं ये कहूँ और मैं ये जानना चाहता हूँ, बीजेपी वाले अपना परिवारवाद नहीं बताते हैं। सबसे ज़्यादा अगर परिवारवाद के लोग अगर कहीं हैं तो भारतीय जनता पार्टी में हैं। आप बताइए Uttar Pradesh के जो मुख्यमंत्री हैं ये तभी तो बने हैं क्योंकि उनके मामा उस मठ में थे, तो क्या ये परिवारवाद नहीं हुआ? और फिर एक नहीं, Uttar Pradesh में तो बहुत लोग हैं, एक माननीय गवर्नर हैं, उनके परिवार के लोग कितने हैं, एक पूर्व मुख्यमंत्री होम मिनिस्टर हैं, उनके भी परिवार के लोग हैं। तो बीजेपी ये क्यों नहीं बताती है कि उनके यहाँ भी बड़ा परिवार है, वो लेकिन दिखाई नहीं देता है। दूसरा जातिवादी, सबसे ज़्यादा जातिवादी देश की अगर कोई पार्टी है तो वो भारतीय जनता पार्टी है। और मैं एक बार नहीं सौ बार ये बात कह सकता हूँ कि देश की सबसे जातिवादी पार्टी अगर है कोई तो वो भारतीय जनता पार्टी है। वो इसलिए है कि पिछले चुनाव में हम एक्सप्रेस वे पे चुनाव लड़ रहे थे और काम करते करते हमें ये लगा कि हम भी फॉरवर्ड हो गए। मैंने 18 लाख लैपटॉप बांट दिए, मुझे लगा मैं फॉरवर्ड हो गया। मैंने मेट्रो दो, दो साल में चला दी, तीन शहरों में मेट्रो ले आई। जो प्रधानमंत्री जी ने झंडी दिखाई थी नोएडा से दिल्ली को जोड़ने वाली मेट्रो, वो किसी ने नहीं, समाजवादी सरकार ने बनाई थी और पूरा पैसा नोएडा का था। हम चिल्लाते रहे कि ये पैसा Uttar Pradesh सरकार समाजवादी सरकार का है, लेकिन किसी ने हमारी बात ही नहीं लिखी। गाजियाबाद में जो मेट्रो बन रही है, अभी मुख्यमंत्री एलिवेटेड सड़क का उद्घाटन करके आए। तो हम तो काम करते करते अपने आप को फॉरवर्ड समझने लगे, लेकिन बीजेपी के लोगों ने कहा कि नहीं, आप फॉरवर्ड नहीं हो, आप सांप हो, आप छुछुंदर हो। तो सबसे ज़्यादा जात के आधार पर काम करने वाली कोई पार्टी है तो वो भारतीय जनता पार्टी है। और जहाँ तक भ्रष्टाचार का सवाल है, बड़ा आसान है किसी को भी भ्रष्टाचारी कह देना। और हम ये कहें ये बात, ये देश को समझना चाहिए, नोटबंदी से बड़ा भ्रष्टाचार का काम कोई हुआ ही नहीं।
कैसे?
ये इसलिए कि जिस पे सरकार को टैक्स मिलना चाहिए था वो लोगों ने जाकर के जमा कर दिया। मैं तो यहाँ सरकार में था उस समय, अगर याद हो तो प्रधानमंत्री जी ने यही तो कहा था कि काला धन वापस आएगा, इससे भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा। लेकिन हुआ क्या इसका कि चेक नहीं था, कौन सा असली नोट जमा हो गया, कौन नकली नोट जमा हो गया, सब आरबीआई में जमा हो गया। लोगों ने टैक्स ना दे करके वो पैसा जमा कर दिया बैंकों में। तो कौन जिम्मेदार है इसके लिए? और शायद ये सरकार खुद जानती है कि नोटबंदी वाला उनका गलत फैसला था। अब चाहे वो स्वीकार करें चाहे न करें, लेकिन अर्थव्यवस्था को उन्होंने चोट पहुंचाई है। और फिर अमेरिका के दबाव में नोटबंदी हुई, कौन नहीं जानता इस बात को। अमेरिका के दबाव में ये नोटबंदी हुई, ये कैशलेस का होने का सपना ये किसी ने दिखाया था बीजेपी को, तो शायद अमेरिका ने दिखाया था।
ये देशभक्त ये देशभक्त पार्टी पर आप बहुत ही गैर जिम्मेदार आरोप लगा रहे हैं,
हम ये कहते हैं ये गैर जिम्मेदार नहीं है। मैं तो ये कहना चाहता हूं कि ये कैशलेस वाली बात आई कहां से। मुझे जो जानकारी है, जो मुझे लोग बता रहे हैं, वो ये बता रहे हैं कि कहीं ना कहीं कैशलेस वाले व्यापार में जो कंपनियां जुड़ी हैं उनको लाभ पहुंचाने के लिए है। और शायद आपको जानकारी होगी, पेटीएम के चलाने वाले जो सबसे बड़े जो मालिक हैं वो अलीगढ़ के हैं, उन्हें मैंने यश भारती दिया है। तो कुछ चीज़ें हम भी जानते हैं,
लेकिन अब वो चाइनीज़ कंपनी है।
कोई बात नहीं, लेकिन कैशलेस तो है। अगर कैशलेस कंपनियों को बढ़ावा देंगे तो आखिरकार किसको लाभ पहुंचेगा? मैं समझता हूं देश की जनता को और कम से कम देश के सबसे बड़े राष्ट्रभक्तों को ये बताना चाहिए कि अगर कैशलेस इकोनॉमी होती है तो किन किन कंपनियों को फायदा होने जा रहा है।
जी। एक चर्चा और करना चाहूँगा, चूँकि पैसे और भ्रष्टाचार की बात हो रही है। चुनाव की सफाई करना और पॉलिटिकल डोनेशन को ट्रांसपेरेंट करना, इलेक्टोरल बॉन्ड लेके आए तो अभी द क्विंट पर हमने एक बड़ी भारी बड़ा एक्सपोजे किया कि हर बियरर बॉन्ड का मतलब होता है गुमनाम, लेकिन बियरर बॉन्ड पर यूनिक सीरियल नंबर्स हैं, यानी सरकार चाहे तो ये ट्रैक कर पाएगी कि किसने किसको पैसा दिया, यानी अपोजिशन को पैसा देने में एक प्रकार का लोगों को डिस्करेज करने की बात। इलेक्टोरल बॉन्ड के बारे में क्या आपको जानकारी थी कि इसमें सीरियल नंबर है?
देखिए, ये जो बात आपने बताई ये महत्वपूर्ण बात इसलिए है कि अगर विपक्ष के लोग जानना चाहेंगे कि सत्ता वालों को कौन दे रहा है तो उस विपक्ष के लोग कभी नहीं जान पाएंगे। हाँ, लेकिन जो सत्ता में बैठे हैं उन्हें ये पता लग जाएगा कि विपक्ष को किन किन लोगों ने फंडिंग की है। शायद इसीलिए उनकी कोशिश होगी कि जो विपक्ष के लोग हैं उन पर कोई इलेक्शन फंडिंग ना हो। इलेक्शन कमीशन कहता है कि आप फंड इकट्ठा कर सकते हैं, उसीलिए तो आपने नियम और कानून बनाए हैं, और नियम कानून ऐसे बनाए हैं बीजेपी ने कि उन्हें तो खूब फंड मिल जाए लेकिन विपक्ष को ना मिल जाए, लेकिन विपक्ष इससे घबराने वाली नहीं है।
ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन बहुत लोग कहते हैं कि आप कहीं अनड्यू क्रेडिट तो नहीं ले रहे हैं, खास करके गोरखपुर के लिए, क्योंकि कहते हैं उसमें कुछ अंदरूनी कारण भी हैं जिसके कारण गोरखपुर का नतीजा जैसा आया वैसा आया।
देखिए, मैं तो ये मानता हूँ, जब मुख्यमंत्री जी को मैंने देखा कि नवरात्र के दिनों में बूंदी के लड्डू खा लिए और वोट हमारे नहीं पड़ने दिए, सरकार का प्रशासन का दबाव बना दिया, वो तो ये कहते हैं जीत जीत होती है, तो हम भी वही कहते हैं, उन्हीं का फार्मूला हमने गोरखपुर में लगाया है, तो हम भी कहते हैं जीत जीत होती है। गोरखपुर में Samajwadi Party जीती, चाहे वो बहुजन समाज पार्टी सहयोग लिया हो, चाहे निषाद पार्टी का हमने प्रत्याशी बनाया हो।
बीजेपी के लखनऊ दिल्ली नेतृत्व में कुछ पर्सनैलिटी क्लैश, कुछ कास्ट क्लैश की बू आती है क्या आपको?
आ, मैं उन बातों में ज़्यादा नहीं पढ़ता हूँ, लेकिन मैं ये कहता हूँ, मुझे ये कहते थे कि मेरे पास पांच मुख्यमंत्री हैं, मैंने इनको गिनाए बीजेपी के लोगों को, मैंने कहा इनके पास एक मुख्यमंत्री है, दो उप मुख्यमंत्री हैं, दो बोलने वाले मंत्री हैं, एक घूमने वाला लखनऊ में मुख्यमंत्री है और एक दिल्ली से निर्देश देने वाले मुख्यमंत्री, बताओ कितने हैं? हमारे तो प्रेस सब लोग कहते थे पांच मुख्यमंत्री हैं, हमने जितने गिनाए हैं बताओ, अगर कभी भी एक अखबार में छपा हो तो बता।
इसमें आपने संघ वाले प्रतिनिधि को गिन लिया है क्या?
नहीं, मैं उनको ही गिन रहा हूँ घूमने वाला।
अच्छा, ओके। <laughs>
मैं इसीलिए कह रहा हूँ, एक मुख्यमंत्री, दो उप मुख्यमंत्री, दो बोलने वाले मंत्री, एक घूमने वाले मुख्यमंत्री और एक दिल्ली से निर्देश देने वाले मुख्यमंत्री। सोचिए इतने इतने लोग सरकार चलाएंगे।
आ, थोड़ा ग्राउंड रियलिटी के नाते एक दो चीज़ें और पूछना चाहूँगा आपसे। नंबर एक कि आप लोगों पर, कांग्रेस पर मुस्लिम परस्ती का इतना भारी एक आरोप लगा कि उसके कारण इस वक्त मुसलमानों की जो परिस्थिति है उस पर आप लोग डिफेंसिव में हैं, जितना खुल के बोलना चाहिए बोल नहीं रहे हैं। जो 2 अप्रैल को आपने दलित उभार वाला आंदोलन देखा, मेन स्ट्रीम के मीडिया की जानकारी के बगैर, बड़ी अपोजिशन पार्टियों के संरक्षण समर्थन के बगैर, एक आउटबर्स्ट था वो। यानी जनता का मूड कुछ और है जिसको पकड़ना, कंप्रिहेंड करना, रिफ्लेक्ट करना आप लोगों का काम है। लेकिन आप लोग ये राष्ट्रवाद वाले, देशभक्ति वाले नैरेटिव से ऐसा डरे हुए हैं कि जो बातें आपको बिल्कुल ठोक बजा के कहनी चाहिए उसमें आप लोग थोड़े से मध्यम हैं, थोड़े बुझे हुए हैं।
आ, कभी ऐसा नहीं हुआ होगा। Samajwadi Party का अपना सिद्धांत है और साफ बात रखते हैं। जहाँ तक उस आंदोलन की बात है, आंदोलन के अंदर नाराज़गी थी और आज साधन है, शायद दस साल पहले, पाँच साल पहले ये साधन नहीं थे, इसलिए पॉलिटिकल पार्टीज़ को और सरकार के लोगों को ये समझना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों पर मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन ये बात अखबारों के और और जगह से हमें माध्यम से मालूम हुआ कि ये पूरा आंदोलन कुछ संगठनों ने सोशल मीडिया में एक दूसरे से संपर्क कर करके चलाया था। तो शायद ये केंद्र सरकार को भी समझना चाहिए कि जनता स्वयं सड़कों पर आ सकती है, और फिर सरकार कितनों को नाराज करेगी? अगर कोई बात साफ कहनी थी तो साफ कहनी चाहिए थी। दलितों पे अन्याय ना हो, ये सरकार की नीयत साफ होनी चाहिए। और उसी का परिणाम ये था कि आंदोलन इतना बड़ा हो गया। जहाँ तक मुस्लिम समुदाय की बात है, समाजवादी लोगों ने उनके हितों के लिए, उनके तमाम बुनियादी सवालों को लेकर के हमने काम किया।
तो यूपी में आके, लखनऊ में आके जो दो बात हम लोगों को समझ में आती है, नेशनल मीडिया में कई बार हम उसका इम्प्लीकेशन समझ नहीं पाते, मैग्नीट्यूड नहीं समझ पाते, वो है एक तो ये गौ रक्षक वाला जो खेल चला, इसमें बीजेपी का थोड़ा सा इशू फंसा हुआ है, और दूसरा ये रेत और मिट्टी, ये दोनों बड़े ही पॉलिटिकली हॉट पोटैटो टाइप के इशू हैं। जरा इसको समझाइए, ये क्या मसला है?
देखिए, जहाँ तक गौरक्षक वाला मामला है, उसमें बीजेपी ने बहुत उलझाया, उसका राजनीतिक लाभ लिया। हम गाय को जितनी वो सम्मान करते उससे ज़्यादा समाजवादी लोग सम्मान करते। कानून था, कानून की कार्रवाई होती थी। वो बात अब इन जनता जान गई कि बीजेपी ने झूठ बोल करके जनता को गुमराह किया था। जहाँ तक बात मिट्टी और बालू खनन की है, मैं ये कह सकता हूँ मिट्टी को लेकर के सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस हैं, इन्वायरमेंटल जो इश्यूज़ हैं उससे एसोसिएटेड है, तो सरकार को उसका रास्ता निकालना चाहिए। जो लोग काम करना चाहते हैं, अपने ही खेत पे अगर हम घर बनाना चाहें या हम अपने ही खेत से मिट्टी निकाल करके कहीं अपने ही जगह इस्तेमाल करना चाहें, उसका सरलीकरण की जिम्मेदारी सरकार की है। कोई जिला ऐसा नहीं बचा है जहां पर बड़े पैमाने पर भारतीय जनता पार्टी के लोग खनन न कर रहे हों। सोनभद्र के एमपी बीजेपी के वो चिट्ठी लिख रहे हैं मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री जी को कि हमें बचाइए, यहाँ पर बालू खनन किस तरीके से हो रही है। बांदा के एमपी लिख रहे हैं चिट्ठी, बांदा का विधायक धरने पर बैठ गया। आपके जालौन, आपके तमाम जगह पर जो वाकई में प्राइम लैंड है जहाँ पर इस तरह के काम होते हैं, उन पर यही लोग कर रहे हैं। कह रहे थे कि ओवरलोडिंग नहीं होगी, आज ओवरलोडिंग बड़े पैमाने पर हो रही। ये वो लोग हैं जो कभी उंगली उठाते थे समाजवादियों पर कि समाजवादी लोगों क्या कर रहे हैं, लेकिन आज हमें बताएं कि सरकार समाजवादियों की नहीं है। आखिरकार इनकी जिम्मेदारी थी कानून के अंदर और इन्वायरमेंटल लॉज को बचाते हुए काम करना चाहिए उनको, उन कानून के अंदर काम करना चाहिए। लेकिन इन्हें किसी की परवाह नहीं। जब मुख्यमंत्री को संविधान की परवाह नहीं तो उनके नीचे किसी को कानून की परवाह नहीं। और उसका उदाहरण आपको उन्नाव में देखने को मिल गया। पूरे थाने के लोग, सिपाही लोग सब विधायक का कहना मान रहे थे। ऐसा लग रहा था कि थाना विधायक चला रहे थे।
इसमें जो पब्लिक प्रोटेस्ट आया कठुआ और उन्नाव पर, जिस प्रकार से विपक्षी पार्टियों ने बात की, मीडिया कितना कवर करता है नहीं करता है नेशनल लेवल पे, इसको अगर एक बार हम इस विषय को छोड़ भी दें तो क्या कहीं कोई डिस्कनेक्ट है, या फिर से वही कहूँगा कि लैक ऑफ कंप्रिहेंशन है। सवाल गुनाह होने का नहीं है, गुनहगारों को स्टेट पावर अगर प्रोटेक्ट कर रहा हो तो ये हॉरेंडस बात है, ये बड़ी खतरनाक बात है। और इस खतरनाक बात पर जितना गुस्सा, रिवल्शन और आप लोगों को बिल्कुल आग बबूला होने होते हुए देखना चाहते हैं हम लोग, वो दिखता नहीं है।
इसीलिए देखिए कि जनता की नाराज़गी कितनी दिखाई दी। केवल जम्मू कश्मीर में नाराज़गी नहीं, पूरे देश में उसकी नाराज़गी हुई, तब कुछ जाकर के इंसाफ के रास्ता खुला है। और वही बात Uttar Pradesh में हुई, यही बात तो हम कहते थे।
तो जन जनता लीड कर रही है, अपोजिशन फॉलो कर रहा है।
नहीं, अपोजिशन ने काम किया, हमारी महिला विंग ने काम किया, हमारी यूथ के विंग के लोगों ने काम किया, जगह जगह धरना दिया, जगह जगह कैंडल मार्च किया। लेकिन ये सवाल बड़ा है कि कई बार जो सपोर्ट हमें मिलना चाहिए कुछ लोगों से, वो शायद हमारी तस्वीरें नहीं आएंगी।
चर्चा के आखिर में जहां से शुरू किया था उस सवाल को एक बार थोड़ा सा मैं फिर से लेके आना चाहूँगा। एक साल बचा है, बड़ी चर्चा रहती है कि बीजेपी का चुनाव लड़ने का तरीका बड़ा ही शानदार, शातिर और एफिशिएंट है। उसके सामने आप लोगों को लगता है कि जनता नाराज है तो आकर के वोट डाल देगी, जो वोट आखिरी बूथ तक, आखिरी वोटर तक आउटरीच के जो एफर्ट्स होने चाहिए जनरली सारी अपोजिशन पार्टियों की, ये एक बड़ी समस्या है। हम इस वक्त सोचते थे ये कि एक साल चूंकि बचा है तो आप लोग सारे नेता लोग बैठ करके बातें कर रहे होंगे स्ट्रेटजी पर, कॉमन एजेंडा पर, सीटों के बंटवारे पर, और ये काम बहुत स्लो मोशन में दिख रहा है। एम आई राइट?
हाँ, मैं ये कह सकता हूँ कि जहाँ तक Samajwadi Party की भूमिका है और जहाँ जहाँ Samajwadi Party है, Samajwadi Party अपनी तैयारी कर रही है। ये स्वाभाविक है, चुनाव में साधन चाहिए, चुनाव में आपको बहुत सारी, क्योंकि बड़े कैनवास पे चुनाव लड़ना है तो बहुत सारा आपको इंतज़ाम आर्थिक रूप से भी चाहिए। लेकिन मैं ये समझता हूँ बीजेपी कितना भी अच्छा प्रचार कर ले इस बार, कितने भी अच्छे सपने लेकर के आए, जनता समझ चुकी है, क्योंकि जनता को धोखा मिला है।
बहुत लोग ये कहते हैं कि मोदी जी का जो अपना डायरेक्ट आउटरीच है, उनकी जो अपनी पर्सनल छवि है, और जब वो उतर करके रैलियां करते हैं और लोगों से ऐसा लगता है कि सीधे बात कर रहे हैं, तो उसको हम लोग ज़रा फैक्टर इन कर लें, उसको कम नहीं आंकना चाहिए।
ना, वो तो इस बार भी होगा, 2014 में भी हुआ, 2017 में भी हुआ, लेकिन आखिरकार उनके सब भाषण, सब भाषण लोगों को याद हैं। हर चीज़ आज मीडिया में, सोशल मीडिया में डॉक्यूमेंटेड है। आप कितनी चीज़ों को नकार देंगे आप?
तो क्या ये एक कंसेंसस दिखता है लोगों में कि 2019 में शायद बीजेपी का सिंपल मेजॉरिटी ना हो, उसकी बीजेपी को एक ट्रू कोएलिशन बनाना पड़े, लेकिन सरकार वापस एनडीए की बनेगी और मोदी जी उसके प्रधानमंत्री होंगे, भले ही ये एक वास्तविक गठजोड़ सरकार होगी, न कि बीजेपी के अकेले बहुमत वाली।
हाँ, बीजेपी पे अभी भी गठबंधन है, 45 से ज़्यादा उनके पास दल हैं जो उनका सहयोग कर रहे हैं, उनकी सरकार में हैं शामिल। 45 दल हैं, अब कितने और चाहिए उन्हें?
नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि 19 में वास्तविक निर्भरता हो जाएगी कोलिशन पे, क्योंकि संभवतः बीजेपी को सिंपल मेजॉरिटी न मिले, लेकिन प्रधानमंत्री 2019 के लोग कहते हैं कि मोदी जी हैं।
मेरा मानना है देश की जनता और खासकर किसान और गरीब और नौजवान और दलित और मुसलमान और हर वर्ग के लोग दुखी हुए हैं, क्योंकि बीजेपी ने इतना धोखा दिया है कि आज तक अगर उनका पुराना रिकॉर्ड देखें, पंद्रह लाख किसी के अकाउंट में नहीं आए, किसान का कर्ज माफ़ नहीं हुआ, नौजवानों को नौकरी और रोजगार का इंतजाम होना था, वो करोड़ों जो वादे किए थे कुछ नहीं हुआ, स्मार्ट सिटी बनाने का फैसला हुआ था, स्मार्ट सिटी कितने बन गए, स्वच्छ भारत में जो बाथरूम बन भी रहे हैं, उस शौचालय जो बन भी रहे हैं उनमें पानी नहीं है किसी में।
एक चीज़ और, जब लगता है आप लोगों की जो कमेंट्री है कि जनता में बहुत रोष है, इसलिए बीजेपी को इस चुनाव में भारी पड़ने वाला है और विपक्ष बहुत आगे बढ़ने वाला है, तो जब ऐसा लगता है तो यूपी के संदर्भ में बीएसपी को ये भी तो लग सकता है कि हम अकेले ही लड़ लें क्या?
आ, मैं ये बात अभी कुछ नहीं कहूँगा इसमें, लेकिन जनता का जहाँ तक सवाल है और बीएसपी, बीजेपी, Samajwadi Party, जहाँ तक Samajwadi Party का सवाल है, Samajwadi Party का संगठन, Samajwadi Party के कार्यकर्ता मेहनत कर रहे हैं और आने वाले समय में अपना बूथ कैसे जीतें उसमें लगे हुए हैं। मुद्दे सामने हैं, क्योंकि अब बीजेपी कुछ कर नहीं सकती। पांच बजट उनके दिल्ली के जा चुके हैं, दो बजट Uttar Pradesh के आ गए हैं, तो सात बजटों का हिसाब किताब बीजेपी को देना पड़ेगा।
बहुत लोगों को ये भी लगता है कि जब ऐसा मूड बदला है कि 2019 अब ओपन गेम है, तो ऐसे में कांग्रेस को जो भूमिका निभानी चाहिए वो इफेक्टिवली नहीं निभा रही है। कई जगह वो थोड़ी उदासीन है, कई जगह सुस्त है, कई जगह वो चुप है। तो आपका क्या कहना है, कांग्रेस 2019 की तैयारी में विपक्षी एकता को बनाने के लिए कैसा रोल प्ले कर रही है?
आ, मैं कांग्रेस के लिए कुछ नहीं कह सकता हूँ, लेकिन कांग्रेस ज़रूर कोशिश करेगी, क्योंकि अभी कई बार उन्होंने बैठक की है, आ, उनकी लीडरशिप जो सीनियर लीडरशिप है उन्होंने भी कई बार बैठक की है, डिनर आयो डिनर के कार्यक्रम किए हैं। मैं समझता हूँ ये देश के जब चुनाव स्टेट्स के ख़त्म हो जाएंगे और जैसे जैसे चुनाव देश का शुरू होगा वो सब चीज़ें फॉर्मली आ जाएंगी सामने।
और इधर काउंटर के तौर पर ये कितना मैटर करता है कि बीजेपी की ये कोशिश हो कि विपक्ष में एक फ्रंट क्यों खड़ा हो, दो फ्रंट खड़ा करवाओ, एक, और दूसरा लोकल लेवल पे नेता, कार्यकर्ता, पुराने विधायक को तोड़ फोड़ करके एक नया इंपोर्ट मॉडल इन्होंने बनाया हुआ है। आपके कुलदीप सेंगर भी उसी के इंपोर्टेड माल ही थे वो, तो ये इंपोर्ट वाला मॉडल कहते हैं कि बहुत चल रहा है और आपके यहाँ ग्रास रूट लेवल पर पार्टी कैडर कार्यकर्ता की दिक्कत है।
हाँ, ये कोशिश बीजेपी स्वाभाविक करेगी, क्योंकि पिछली बार भी उन्होंने पूरी स्टडी करके किसी दल से किसी को ले लिया, किसी दल को किसी ले लिया। अगर हम वाकई में देखें जो ओरिजिनल भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं वो भी बहुत कम हैं।
बहुत कम है, लेकिन सब हथकंडे बीजेपी ने अपना लिए हैं। अब बीजेपी पे कुछ नया है नहीं और नया कुछ कर नहीं सकते हैं। जनता सब समझ चुकी है, वादा पूरा हुआ नहीं है।
बिल्कुल। और इस तैयारी के दौरान आप एक अच्छा संकेत दे रहे हैं, ऐसा लोग कहते हैं कि अगर आपको पॉलिटिकल एंटरप्रेन्योर कहा जाए तो आप एक प्रैग्मेटिज्म और एक फ्लेक्सिबिलिटी दिखा रहे हैं, ऐसा मैं भी आपके बारे में कह सकता हूँ। आपने आज बातचीत की, इसके लिए समय निकाला, बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत thank you so much, thank you so much.